तो यहां पे देखिए बहुत गुड नियूज निकल कर आई है तो नियूज क्या है चलिए हम बताते हैं उससे पहले आगर आप इशान पर नहीं हो तो फिलाल क्या कर दिए सब्सक्राइब कर दिए और घंडी वाले चोड़ उस वेल आकान में क्लिक कर दिए तो इंजिनियरि में भी ऐसी होती तो चलिए वैसे देखते हैं कि और कहां कहां सरकार ने फैसला किया है तो यानि कि जो लोग इंजिनियरिंग और मेडिकल करना चाहते हैं खासकर गर्ल्स तो यह बॉइच के लिए थोड़ी तो बैड न्यूज है लेकिन गल्स के लिए काफी खुसखबरी ह तो 33% आपकी अपने भाई वैन होंगे चोटे चोटे उनको बता दिजे कि उन लोग के लिए 33% सीटे आरक्षित हो गई हैं दूसरी बात कि मैं आपको बता दियो तो पहले मिलता था 80% 1% इसे तरीके से 10% TWF को आरक्षन मिलते था लेकिन आवे नहीं है चलिए आप हम देख में 60-65% तक बेटियों का ही होगा एडमिशन यानि कि यह हमारी गवर्मेंट ने किया है यह चीज़ तो बहुत अच्छी चीज़े हैं नेक्ष जलते हैं नोकडियों में महिलाओं को पहले से मिलता है आरक्षन जस्ट लाइक 50% कोटा महिलाओं के लिए इसलिए बीएड हमारे बिहार में 35% अरक्षन और लड़ी गर्स को दिया गया है 33% अरक्षन मिलती है अनिनोकडियों में लेकिन याद रखेए यह आपको बैंकिंग में मिलते हैं नहीं S.S.E. में मिलते हैं ऐसा कुछ आरक्षन खासकल गर्स सिक्षा के लिए आपको परसाहन भी दिया पचास अजर कमानी में कितने मेहनत लगते है वो आप लोग जानोगे फिर बार्मी पास करने वाली लड़कियों को मिलती है 25,000 रुपे मैट्रिक में फॉर्स डिविजन से पास करने वाली लड़कियों को मिलती है 10,000 तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी फायदे है को लोग नहीं जानते हैं उनके लिए यह नहीं चीज़े है तो जान लीजे तो इसी के साथ मुआफ से लेते हैं वी दावर मिलेंगे अब नेक्ट वीडियो में थैंक यू फॉर वाचिंग अस